Hello friends, good evening. Bioworld में आप सभी का स्वागत है। आ जाइए फ्रेंड्स, सभी लोग जुड़ जाइए। तो आ गए सभी लोग। तो फ्रेंड्स, अभी तक जो है हम लोगों ने दो साहब जो थे साइंटिस्ट, बॉयल्स साहब और चार्ल्स साहब, इन दोनों के लॉ देखे थे, उनके बीच में रिलेशंस देखे थे। रिलेशन के बाद जो इक्वेशन आया था P one V one by T one बराबर P two V two by T two, ये सभी इक्वेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे जब हम लोग न्यूमेरिकल्स करने लगेंगे तो उनमें बहुत ज़रूरत पड़ेगी इनके, तो इनको याद रखिएगा। अब जो तीसरे साइंटिस्ट हैं जिनके नाम क्या है, एवोगाड्रो साहब, इनके लॉ देखते हैं। ठीक है, इस नियम के अनुसार निश्चित तापमान तथा दाब पर, यहाँ पर क्या किया है, टेम्परेचर को भी निश्चित कर दिया और दाब, ठीक है, गैस का आयतन मोल के, मोल होगा, ठीक है, मोल के संख्या का समानुपाती होता है। यहाँ पर क्या किया है, निश्चित तापमान, देखिए यहाँ पर तापमान को भी कांस्टेंट कर दिया और दाब को भी कांस्टेंट कर दिया। पहले क्या था, बॉयल्स के लॉ में किस चीज़ को कांस्टेंट किया गया था बताइए, याद होनी चाहिए आप लोग को। बॉयल्स के लॉ में जो है किस चीज़ को कांस्टेंट किया गया था, वॉल्यूम को, टेम्परेचर को, प्रेशर को। टेम्परेचर को कांस्टेंट किया गया था, ठीक है। और चार्ल्स लॉ में किस चीज़ को कांस्टेंट किया गया, प्रेशर को कांस्टेंट किया गया। और इसके जो लॉ है यानी कि एवोगाड्रो साहब के जो लॉ है, इनमें किस किस चीज़ को कांस्टेंट कर दिया गया है, यहाँ पर तापमान को यानी कि टी, और किस चीज़ को कांस्टेंट कर दिया गया है, प्रेशर यानी कि दाब, पी को भी क्या कर दिया गया है, कांस्टेंट कर दिया गया है, ठीक है। दोनों को क्या कर दिया गया, कांस्टेंट कर दिया गया है। तो अब क्या क्या बच जाता है, इधर से वॉल्यूम बच जाता है, वॉल्यूम क्या हो जाएगा, direct directly proportional to N हो जाएगा, ठीक है। वॉल्यूम किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, एन के, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है गैस का आयतन यानी कि वॉल्यूम मोल के संख्या का समानुपाती होता है, एन बराबर क्या होता है, नंबर ऑफ मोल, तो नंबर समानुपाती मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, उसी को समानुपाती बोलते हैं। तो ये हो गया। चलिए अब इससे इक्वेशन बनाते हैं, ठीक है। अब इस जो समानुपाती का चिन्ह है, इस चिन्ह को हटाने के लिए क्या करना होगा, हमारे पास कोई कांस्टेंट लाना होगा। चलिए थोड़ा सा ऊपर बढ़ाते हैं इसको, कांस्टेंट हमको लाना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, v बराबर, ठीक है, n, और यहाँ पर जो कांस्टेंट आता, ये समानुपाती हट के इसको गुना में हम कांस्टेंट के जगह पे r नहीं लेकर के हम कांस्टेंट ही लिख लेते हैं, ठीक ना, C O N S T A N T, ठीक, कांस्टेंट लिख लेते हैं। तो ये गुना में है, इधर आएगा तो किस चीज में आएगा, बटे में आ जाएगा। V बाय एन बराबर क्या हो जाएगा, फिर कांस्टेंट हो जाएगा, है ना।
V by N बराबर क्या हो जाएगा, फिर कांस्टेंट हो जाएगा। चलिए इसको घेर दीजिए। सभी लोग नोट करते हैं कि नहीं करते हैं चैप्टर वाइज? नोट नहीं कीजिएगा तो बाद में परेशानी होगी रिवीजन करने में, नोट करते चलिए, ठीक है। अगर ये हो गया आपको we one के कंडीशन में, ठीक है, अगर डिफरेंट कंडीशन दे दिया जाए तो डिफरेंट कंडीशन, ठीक है, ये तो वी वन एन वन था, suppose that V one N one था। अगर सपोज that we to और एन टू के लिए हम निकालते तो, तो हमारे पास क्या आता, V two by N two, ये वाला कंडीशन आता, इसके बराबर में भी कांस्टेंट होता और इसके बराबर में भी कांस्टेंट, तो राइट हैंड जो, अ, मतलब एक तरफ जो है राइट तरफ दोनों में कांस्टेंट आ जाता तो दूसरा भी मिल जाता, अर्थात क्या हो जाएगा V one N one equal to V two N two, ठीक है। ये वाला इम्पोर्टेंट है, इसको अलग कलर से ऐसे करके अपना घेर के रख लीजिएगा ये इक्वेशन को। इस सारे इक्वेशन का ज़रूरत आपको पड़ेगा न्यूमेरिकल सॉल्व करने में, ठीक है। तो सभी जितने भी इक्वेशंस बन रहे हैं सबको अच्छे से आप कॉपी में अंडरलाइनिंग करके अच्छे से नोट कीजिएगा, है ना। इन सभी का ज़रूरत पड़ जाएगा आप लोग को। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ आप लोग देख लिए किसके लॉ, एवोगाड्रो साहब के लॉ देख लिए, यानी कि तीनों साइंटिस्ट जो गैसियस स्टेट पर अपना अपना जो थ्योरी दिए तो उनके बारे में सब कुछ जान लिए। चलिए चलिए अब ये जानते हैं कि पीवी बराबर एनआरटी जो होता है वो कैसे होता है। तो आप लोग को याद होगी कि आप लोग जैसे ही बोलते होंगे आइडियल गैस इक्वेशन तो आप लोग के दिमाग में आ जाता होगा कि पीवी बराबर एनआरटी, ठीक है। लेकिन ये कैसे होता है ये बता सकते हैं कोई, ये कैसे होता है? चलिए आज हम इसी के बारे में जानेंगे। और आइडियल गैस इक्वेशन का एक नाम और होता है इक्वेशन ऑफ स्टेट, जिसको हिंदी में बोलते हैं अवस्था का समीकरण, ठीक है दोस्तों, क्या बोलते हैं हिंदी में? अवस्था का समीकरण। और आइडियल गैस इक्वेशन को तो आदर्श गैस समीकरण सभी लोग जानते होंगे, लेकिन इक्वेशन ऑफ स्टेट को ज़्यादा याद रखिएगा क्योंकि आइडियल गैस इक्वेशन जो है बहुत ज़्यादा जो है स्टूडेंट के माइंड में रहता है, लेकिन ये जो होता है सेकेंड नाम जो होता है इसका बहुत कम लोग यूज करते हैं या बहुत कम लोग जो है याद कर पाते हैं इसको। तो अब क्या करते हैं एग्जाम में यही नाम दे दिए जाते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं ये कैसे बना पी बराबर N R T. Boyle's, Charles तथा एवोगाड्रो के नियम को एक साथ कर देने पर अवस्था का समीकरण प्राप्त होता है। देखिए यहाँ पर अवस्था दे दिया, अवस्था मतलब आइडियल गैस इक्वेशन का समीकरण प्राप्त होता है जो कि क्या है, पीवी बराबर एन आर टी, ठीक है। तो हम आपको आर की बात कर रहे थे, आर क्या है, तो आर ही है गैस कांस्टेंट। क्या है, गैस आर बराबर क्या है, कोई और कलर ले लूँ क्या, चलिए कोई और कलर ले लेते हैं, जैसे मैं ब्लू, ठीक है। आर क्या है, गैस, गैस कांस्टेंट, ठीक है। इसका जो मान होता है वो भिन्न भिन्न होता है, ठीक। तो देखते हैं किस चीज़ के लिए कैसा मान होता है। अगर लीटर एटीएम में निकाले तो, चलिए नोट करते चलिए सब लोग, ठीक है। Zero point zero eight two one litre, litre लिख दें, पूरा लिख दें, चलिए पूरा लिख देते हैं, लीटर, ठीक है, इंटू इंटू ए टी एम, ठीक है, पर केल्विन। अगर ये माइनस हम दे सकते हो बट्टे में लगाए हैं तो कभी नहीं, ठीक है। अगर इसको हम ऊपर में लिखेंगे तब माइनस में लिखेंगे, लेकिन अगर हम नीचे ही इसको दे दिए हैं तो यहाँ पर हम माइनस में नहीं लिखेंगे, भूल कर भी नहीं लिखेंगे, ठीक है। पर केल्विन पर मोल, ठीक है, पर केल्विन पर मोल, ठीक है। ऐसे हम इसको बोल सकते हैं। और ये बट्टे में नहीं लगाए तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, इंटू में देंगे, लेकिन के पर क्या लिखेंगे, पावर में माइनस वन आ जाएगा, मोल पर भी क्या आ जाएगा, प्लस में, सॉरी पावर में माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। चलिए ऐसे ही रहने देते हैं। ये तो आ गया आपको लीटर और जो है एटीएम में। अगर जूल पर केल्विन में निकालना हो तो जूल पर केल्विन में क्या हो जाएगा, जूल छोटा मात्रक होता है, ठीक है, क्या आ जाएगा eight point three one four, ठीक है, जूल बट्टे में, बट्टे में क्या हो जाएगा, केल्विन इंटू मोल, ठीक है, मोल। इसको हम अगर ऊपर में लिखते तो जूल इंटू के, केल्विन का के होता है के, और पावर में क्या आ जाता है, माइनस आ जाता है, ठीक है। और मोल भी ऊपर में आते तो मोल पे भी क्या आता, पावर में माइनस वन आ जाता, ठीक है। एक और इसको लिखा जाता है, ठीक है, लिख दे क्या, चलिए लिख देते हैं, इसको ऊपर कर लेते हैं। आप लोग नोट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, हमको ये बात डाउट होती रहती है। आप लोग नोटबुक बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग बना रहे होंगे। एक दिन जो है हम चेक करने लगेंगे, सबको बोलेंगे कि अपना अपना नोटबुक का जो है फ़ोटो खींच के सेंड कीजिए, तो फिर फंस जाइएगा। इसीलिए जो है सब लोग याद करके रखिएगा।
Two calorie per kelvin into mole. सभी लोग जो है नोट करते रहिएगा, कब हम आप लोग को कॉपी आप लोग का चेक करने भिड़ जाए इसका कोई पता नहीं, तो आप लोग इसको तैयार रखिएगा, ठीक है। तो ये होता है पीवी बराबर एनआरटी का वैल्यू, ठीक है। यहाँ पर आर का वैल्यू ये सारा का सारा निकला है, सभी लोग चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए अब मोलर वॉल्यूम के बारे में हम जानते हैं, ठीक है। मोलर वॉल्यूम किसे बोलेंगे? किसी गैस के एक मोल आयतन को मोलर वॉल्यूम कहा जाता है, ठीक है, जिसका मान एनटीपी या एसटीपी पर 22.4 लीटर होता है। एनटीपी या एसटीपी पर 22.4 लीटर होता है, ठीक है। एनटीपी क्या किसे बोलेंगे? नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर, ठीक है। एनटीपी का full form normal temperature and pressure, ठीक है। और एसटीपी का full form standard temperature and pressure, ठीक है। अगर किसी मोल का अगर हमको आयतन निकालना है तो किसी मोल का आयतन जो है एनटीपी या एसटीपी पर, पर कितना होता है? 22.4 लीटर होता है, ठीक है। सबको नाम पता चल गया, ठीक है। चलिए टेम्परेचर क्या हम कर रहे हैं यहाँ पर? नॉर्मल टेम्परेचर ले रहे हैं, क्या है? एनटीपी यानी कि नॉर्मल टेम्परेचर, दैट मीन्स कि टी बराबर क्या ले लेंगे हम? टी बराबर क्या ले लेंगे? जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। जीरो डिग्री सेल्सियस लेंगे तो आप लोग को हम बताए थे कि केल्विन में इसका कितना निकलेगा, केल्विन में कितना निकल जाएगा? दो सौ तिहत्तर केल्विन, ठीक है। अगर हम जीरो डिग्री सेल्सियस लेते हैं तो केल्विन में उसका मान कितना होता है? दो सौ तिहत्तर होता है। और प्रेशर, वायुमंडलीय दाब कितना होता है? एक एटीएम के बराबर होता है, ठीक है। तो नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर ले रहे हैं तो नॉर्मल में कितना होता है? एक एटीएम होता है। वायुमंडलीय दाब जो है नॉर्मल कितना प्रेशर लगाता है? एक एटीएम के बराबर लगाता है, ठीक है, एक एटीएम, ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गई। और हम लोग जानते हैं कि पीवी बराबर क्या होता है? एनआरटी। पीवी बराबर क्या होता है? थोड़ा सा ऊपर कर ले इसको, चलिए इसको नोट करते रहिए आप लोग कॉपी पे, है ना। एक बार नहीं नोट कर पाते दूसरी बार नोट कीजिए, लेकिन कॉपी पे नोट जरूर कीजिएगा। अगर नहीं होगी ना कॉपी में नोट तो फिर बार बार आपको वीडियो देखना पड़ेगा, बार बार टेंशन होगी, इसलिए नोट करते चलिएगा। चलिए पीवी बराबर हमारा मेन फॉर्मूला क्या है? कलर चेंज कर लेते हैं ना, ताकि थोड़ा अट्रैक्टिव लगे और आप लोग को भी मज़ा आए।
पी वी बराबर क्या होता है, एन आर टी, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत? अब चलिए सबका मान पुट करते हैं, है ना। मान पुट करने के लिए फिर हम वही कलर ले लेते हैं, अपना जो कलर है। पी का मान कितना ले लिए हम, प्रेशर कितना लिए हैं, एक एटीएम लिए हैं, एक एटीएम, ठीक है। और उसके बाद जो है गुना में भी पी भी है तो इंटू में होगा, यानी कि गुना में आएगा भी, भी हम रहने देंगे, ठीक है। उसके बराबर एन आर टी, एन बराबर क्या है, नंबर ऑफ मोल है, ठीक है। नंबर ऑफ मोल में हम क्या डालेंगे, एन, और आर है तो गुना का चिन्ह देंगे। और आर का मान हम लोग, आप लोग जानते होंगे, आर का मान जानते हैं कि नहीं जानते हैं? आर का मान किस चीज़ में लिखाए हैं, इससे पहले लिखाए हुए थे ना, zero point zero eight two one litre ATM. यहाँ पर एटीएम में है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एटीएम वाला वॉल्यूम लेंगे, ठीक है। और एटीएम वाला वॉल्यूम आप लोग को, अ, गैस इक्वेशन में क्या लिखाए हुए हैं, जीरो पॉइंट, बताते चलिए, जीरो पॉइंट जीरो एट, उसके बाद टू वन और लीटर, ठीक है, एल दे दे रहे हैं लीटर का, लीटर एटीएम इंटू में है सब, ठीक है, लीटर एटीएम पर, बताइए, पर केल्विन इंटू मोल, है ना, मोल। और गुना में फिर, अ, टी कितना लिए हुए हैं, जीरो डिग्री सेल्सियस लिए हैं, लेकिन वहाँ पर क्या निकल के आया था, केल्विन में, तो हम केल्विन में ले लेंगे गुना में दो सौ तिहत्तर, ठीक है, ये याद रखिएगा दो सौ तिहत्तर, ठीक ना। चलिए अब एटीएम एटीएम देख लीजिए क्या क्या कटने वाला है, कटने वाला देख लीजिए क्या क्या है। ये, ये वाला जो गुना में लिखे हैं ये ऊपर में गुना में होगा, नीचे में नहीं, क्योंकि यहाँ पर देखे होंगे। चलिए थोड़ा सा मैं इसको फिर से सही करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाइएगा। थोड़ा सा मैं इसको सही कर ले रहा हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर एटीएम है ये, और इन्वर्स मतलब क्या हुआ, पावर में माइनस आ जाता है, मतलब क्या हुआ, बट्टे में है वो चीज़, तो इसके बट्टे में हम लिख दें लीटर एटीएम बट्टे में केल्विन पर मोल, ठीक है, केल्विन इंटू मोल, ठीक। और गुना में ये टी वाला, इस टी का, टी का वॉल्यूम कितना रखे हुए हैं यहाँ पर, दो सौ तिहत्तर केल्विन, ठीक है। और यहाँ पर देखिए क्या केल्विन से केल्विन कैंसिल होगा, कैंसिल करने के लिए हम कोई दूसरा कलर ले लेते हैं, सपोज that green ले लेते हैं। केल्विन से केल्विन गया, एटीएम से एटीएम गया, एटीएम से एटीएम गया, पैसा अब निकलेगा नहीं, ठीक है, पैसा निकलेगा वो वाला एटीएम नहीं गया, यहाँ पर एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर था वो कटा है, है ना। तो बचा क्या, वॉल्यूम बचा, उसके बाद एन बचा, उसके बाद यहाँ पर जो है zero point zero eight two one litre गुना में दो सौ तिहत्तर, अब बट्टे में क्या बचा है, मोल बचा हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। थोड़ा सा इसको हम ऊपर कर लेते हैं, ऊपर कर लेते हैं, फिर अपना रेड कलर ले लेते हैं, है ना, रेड कलर लेके लिखते हैं। फिर वॉल्यूम दो बराबर नहीं होता, ठीक ना, एक ऐसे कर दीजिएगा, वॉल्यूम बराबर क्या हो जाएगा फिर एन, ये वाला एन गुना zero point zero eight two one, और उसके बाद बताइए बताइए लीटर, ये वाला लीटर यहाँ पर देखिए तो ये वाला बचा हुआ है ना, तो लीटर, ठीक है, लीटर, और गुना में क्या आ जाएगा बताइए बताइए बताइए, ये मोल जो बचा हुआ है, मोल ऊपर ले जाएंगे तो किस में आ जाएगा, मोल इनवर्स के रूप में आ जाएगा ना, मोल इनवर्स। तो यहाँ पर देखिए के के कट गया, लेकिन बच क्या गया है, दो सौ तिहत्तर बच गया है, तो इसको हम गुना में लिख देंगे दो सौ तिहत्तर, ठीक है। अब दो सौ तिहत्तर को अगर इससे गुना कीजिएगा, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, गुना करके आप लोग देख लीजिए तब तक, एन गुना बाईस पॉइंट फोर वन आएगा, ठीक है, बाईस पॉइंट फोर वन और कुछ कुछ आएगा, तो उतना हम डिजिट नहीं लेंगे, इतना ले लेते हैं, ठीक है, इतना ले लेते हैं। और ये लीटर बचा हुआ है और मोल किस में है, इनवर्स में है, ठीक है। लीटर पे एल हम दे दिए हैं, तो ऐसा मत समझिए ये कुछ नहीं है, एल है, तो इसको हम ले लेते हैं लीटर और इनटू में डाल देते हैं मोल इनवर्स, क्योंकि मोल तो बट्टे में है, ठीक ना, मोल क्या है, बट्टे में है, मोल इनवर्स हम डाल देते हैं वन करके, माइनस वन करके। इसको हम बट्टे में भी, एल के बट्टे में भी डाल सकते थे, है ना, लेकिन हम ऊपर में ही गुना करने के लिए लिखे हैं ताकि कैलकुलेशन जो हो वो हमारा आसान हो और दिखने में भी सही लगे। तो चलिए अब यहाँ से एन को हम सेपरेट करेंगे, है ना, सब नोट करते जा रहे हैं ना। चलिए यहाँ से हम एन को इस साइड निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, सपोज that इस टोटल पार्ट को अगर आप इस साइड कर लीजिएगा, एन को इधर कर लीजिएगा, तो ये टोटल जो है ये सभी क्या हो जाएगा, भी के बट्टे में आ जाएगा। तो ऐसा ही करते हैं, एन रख लेते हैं और इस साइड जो भी है उसके बट्टे में भेज देते हैं बाईस पॉइंट फोर लीटर और इनटू में यानी कि गुना में मोल इनवर्स को, क्योंकि मोल तो बट्टे में है। और मोल इनवर्स को हम क्या करेंगे, ऊपर भी तो भेज सकते हैं ना, ऊपर भेज सकते हैं नहीं, और मान के चलिए, ठीक है। और एन हम, एन अगर यहाँ पर एन क्या है, मोल है, नंबर ऑफ मोल है, अगर वन मोल लेकर चले तो एन बराबर वन ले ले तो वन मोल बराबर लेके चले तो ठीक है, तो यहाँ पर एन के जगह पर क्या हो जाएगा, वन मोल, ठीक ना। एक हम ले सकते हैं ना, एक तो हम ले सकते हैं ना, ना कुछ तो एक ले सकते हैं, एक से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है किसी भी चीज़ में गुना करने पर, भाग देने पर भी फ़र्क नहीं पड़ता, तो एक ले सकते हैं हम। चलिए एक ले लिए। उसके बाद ऊपर में वॉल्यूम जो वॉल्यूम डाल देंगे और नीचे हम क्या है बाईस पॉइंट फोर गुना लीटर और गुना में मोल इनवर्स, ठीक है। इनवर्स क्यों लिख रहे हैं हम, क्योंकि ये बट्टे में लीटर के बट्टे में है, तो थोड़ा सा और ऊपर बढ़ा लेते हैं इसको, ठीक है। इसको अगर हम सेपरेट करके लिखे तो क्या हो जाएगा बताइए, अगर सेपरेट करके लिखे तो कैसे सेपरेट करेंगे, इस भी को ऊपर ले जाएंगे, इस मोल को अगर बट्टे में है, अगर उल्टा करेंगे इसको तो क्या चल जाएगा, सीधा ही गुना में चल जाएगा, गुना में चल जाएगा, गुना में जाएगा तो फिर यहाँ से ये मोल ये मोल कट जाएगा, तो भी बराबर क्या हो जाएगा बाईस पॉइंट फोर लीटर, ठीक। तो आज भी पता चल गया, तो आज भी पता चल गया आप लोगों को कि भी बराबर कितना होता है बाईस पॉइंट फोर लीटर। देखिए कैसे निकला था भी। चलिए इसको आप कर के देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेना स्टार्ट कर दीजिए, फर्स्ट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिए सभी लोग। चलिए दोबारा ले सकते हैं, दोबारा ले लीजिए सेकेंड स्क्रीनशॉट, क्लियर हो गई। चलिए अब डाल्टन्स लॉ देखते हैं, ठीक है। डाल्टन साहब ने जो आंशिक दाब का नियम दिया है उनके बारे में देखते हैं या जानते हैं, ठीक ना। चलिए डाल्टन साहब के जो थ्योरी थे, सिद्धांत थे, उसके अनुसार क्या है, देखिए थ्योरी, कलर हम थोड़ा चेंज कर लेते हैं, ठीक है। इस सिद्धांत के अनुसार दो या दो से अधिक अक्रियाशील, अक्रियाशील को क्या बोलते हैं, नॉन रिएक्टिंग, ये क्या लिखा गया है, कॉन्ट्रैक्टिंग, गलत, नॉन रिएक्टिंग, इंग्लिश वाले स्टूडेंट ध्यान देंगे, नॉन रिएक्टिंग जो रिएक्ट नहीं कर सकता हो, ठीक है। नॉन रिएक्टिंग गैस के, अच्छा नॉन रिएक्टिंग गैस को और भी बोलते हैं, नोबल गैस भी बोलते हैं, याद रखिएगा।
नोबेल गैस भी बोलते हैं, जीरो गैस भी बोलते हैं, है ना। नॉन रिएक्टिंग गैस के मिश्रण का कुल दाब उसके आंशिक दाब के योगफल के बराबर होता है। क्या होता है? आंशिक दाब के योगफल के बराबर होता है, ठीक है। तो ये पार्शियल प्रेशर, आंशिक मतलब क्या हुआ? पार्शियल। यहाँ पर देखिए Dalton's law of partial pressure, partial मतलब पूरी तरह से नहीं, आंशिक रूप से, ठीक ना, है भी और नहीं भी, उसी को बोला जाता है पार्शियल प्रेशर। तो पार्शियल प्रेशर बराबर क्या हो जाएगा? चलिए पार्शियल प्रेशर को देखते हैं। पार्शियल प्रेशर को पी लिख दे, पी से, चलिए पूरा लिख देते हैं, P A R T I A L partial, और प्रेशर का पी देते हैं, ठीक है। पार्शियल प्रेशर बराबर क्या हो जाएगा? मोल फ्रैक्शन और इनटू में टोटल प्रेशर, ठीक है। मोल फ्रैक्शन, फ्रैक्शन और गुना में टोटल प्रेशर, ठीक है, गुना में टोटल प्रेशर। मोल फ्रैक्शन किसे कहा जाता है या कैसे निकाला जाता है ये हम बता चुके हैं सॉल्यूशन वाले चैप्टर में, जाकर के आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। सॉल्यूशन वाले चैप्टर में हम मोल फ्रैक्शन बताए हुए हैं। तो मोल फ्रैक्शन कैसे निकाला जाता है, किसे कहते हैं, सारी बातें हम बता चुके हैं, तो सभी लोग देख लीजिएगा, यहाँ पर हम बताएंगे नहीं, ठीक, क्योंकि जैसे जैसे कंसेप्ट आगे बढ़ेगा तो फिर टाइम ज़्यादा लगेगा अगर हम सारा चीज़ को डिस्कस करते चलेंगे तो। इसीलिए आप लोग जो है बराबर बैक वाले वीडियो को देख करके रिवीजन करते रहिए, है ना। चलिए, और ये टोटल प्रेशर कैसे समझेंगे कि टोटल प्रेशर क्या है? सपोज that एक कंटेनर ले लेते हैं, है ना, एक कंटेनर है ये, ठीक। इसमें क्या रखा हुआ है? ए बी सी, तीन तरह का रखा हुआ कोई चीज़ द्रव वाला, ठीक ना। सपोज that दूध भी डाल दिए हैं, पानी भी डाल दिए हैं, और भी कुछ डाल दिए हैं, है ना, लेकिन तीनों लिक्विड फॉर्म में डाले हैं। ए बी सी, तीन द्रव डाल दिए हैं, ठीक है। और तीनों क्या करेगा? अपना अपना प्रेशर लगाएगा। क्या ए क्या प्रेशर लगाएगा? पी ए, ठीक है। बी क्या प्रेशर लगाएगा? पी बी, और सी क्या प्रेशर लगाएगा? पी सी, ठीक है। ये तीनों मिलकर के प्रेशर लगाएगा, और कितने पर? कांस्टेंट टेम्परेचर पर, एट कांस्टेंट टेम्परेचर, ठीक है।
किस पर? कांस्टेंट टेम्परेचर पर क्या करेगा ये तीनों प्रेशर लगाए अपना, किस पर? ये जो पात्र है, बर्तन है, इसके वाल पर, किस पर? वाल पर। तो अकॉर्डिंग टू डाल्टन्स लॉ के द्वारा आप देखेंगे कि टोटल प्रेशर कितना होगा, ठीक है, अकॉर्डिंग टू डाल्टन्स लॉ, ठीक है, उतना हम नहीं लिख रहे हैं, सीधा सा टोटल प्रेशर जानेंगे। टोटल प्रेशर बराबर क्या हो जाएगा, जितना भी प्रेशर है, जितना द्रव के द्वारा लगाया, जितना टाइप्स के द्रव के द्वारा लगाया गया प्रेशर है, दो सबको जोड़ देंगे तो टोटल प्रेशर आ जाएगा ना। पी ए हो गया प्लस में पी बी हो गया, बी के द्वारा लगाया गया प्रेशर, उसके बाद सी के द्वारा लगाया गया प्रेशर क्या हो जाएगा, पी सी हो जाएगा। तो यही आ गया आपका टोटल प्रेशर, ठीक है। तो यही डाल्टन साहब का जो आंशिक दाब का नियम था, यही है टोटल प्रेशर। तो टोटल प्रेशर कैसे निकालेंगे वो देख लिए आप सभी लोग। और V बराबर जो है यानी कि बाईस पॉइंट फाइव फोर लीटर जो होता है कैसे होता है वो भी देख लिए, ठीक है। अगले दिन जो क्लास होगा उसमें ग्राहम साहब का लॉ देखेंगे, उसके बाद जितना भी इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस होगा सारे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आज क्लास को हम यहीं पर एंड करते हैं, और बैक वाला क्लास, ये वाला क्लास दोनों को पूरी तरह से रिवीजन कर लीजिएगा। और रही जीके की जो आप लोगों को पीडीएफ मिल गया था तो उनका जो है कल क्लास में डिस्कस कर देंगे, ठीक है। उसमें बहुत कुछ समझाना पड़ेगा तो इसीलिए हम जो उसका आंसर नहीं दिए हैं, कल क्लास में ही उस क्वेश्चन को डिस्कस कर देंगे, ठीक है। और आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है लाइक कीजिए, अच्छा अच्छा कमेंट कीजिए, अगर कोई क्वेश्चन आता है तो कमेंट में पूछिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे।